हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं IRFC, जिसे हम Indian Railway Finance Corporation Limited से रिलेटेड बातें करेंगे। इसके फाइनेंशियल, इसके फंडामेंटल एज वेल एज इसका चार्ट पैटर्न क्या कह रहा है, उन सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सबसे पहले हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए, LIKE करें, COMMENT करें, SHARE करें। ओके, और अगर सीखना है तो सीखने के लिए वीडियोस वीडियोस जाके देखेंगे तो बहुत सारी आपको सीख मिल, आ, सीखने को मिलेगा, ठीक है ना। किसी और दूसरे यूट्यूब से अच्छा यहाँ पर आपको कंटेंट परोसा जाता है, तो वहाँ पर आपको सीखने को मिलेगा। दूसरी बात, आप अगर अच्छे से और अच्छे से सीखना चाहते हैं तो देखिए double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, शेयर क्यों भागता है, क्यों गिरता है, ये सारे सवालों के आंसर आपको मिलते हुए नजर आएंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding strategy in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है। कोर्स कंप्लीट होने के बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है, है ना। बस आपको वो करना होगा जो मैं आपको बताऊंगा। छह महीने से एक साल प्रैक्टिस कर लीजिएगा, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। बाकी साथ में भी काम करना है तो इन नंबरों पे कॉन्टैक्ट करके साथ में काम कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, IRFC से रिलेटेड पहले बात करते हैं और उससे पहले डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, ये शेयर मेरे पास है तो इसलिए मेरे वीडियो बना रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर लेना है और ना ही ये है मतलब है कि बेचना है। आपको अपने हिसाब से यहाँ पर तैयारी करनी है, बट स्टिल IRFC कैसा शेयर है उससे रिलेटेड वीडियो बनाते हैं। तो IRFC देखिए, अगर हम बात करें तो Indian Railway Finance Corporation borrowing funds from the finance market to the finance the acquisition creation to of asset which are then lease out of the Indian Railways as finance lease. तो अगर बात करें ये एक तरीके से uh, एक जैसे आपको लोन देने के लिए आप किसके पास जाते हो, एनबीएफसी के पास जाते हो, राइट, या फिर आप बैंक के पास जाते हो। इसी तरीके से रेलवे को अगर कोई लोन चाहिए, रेलवे को कोई प्रोजेक्ट यहाँ पर तैयार करना है तो वो किसके पास जाती है, वो सीधे जाती है Indian Railway Finance Corporation Limited. तो अच्छा एक गवर्नमेंट स्टॉक्स है ना, और सारा का सारा फाइनेंस इन्हें कर देता है। और प्लस में अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर जैसे बैंक में आपने, मैंने या किसी और ने भी लोन ले लिया है ना, कभी कभी होता है कि just because of some reason हम फंड नहीं दे पाते तो एनपीए में चले जाता है। तो यहाँ पर एनपीए होने के चांसेस नहीं रहते है ना, यहाँ पर सारा का सारा पैसा वापस आता है और सारा का सारा पैसा वापस आता है तो ये शेयर उसमें अच्छा हो जाता है। तो एक बेहतरीन शेयर है, ठीक है ना। बहुत सारी चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पर बातें करेंगे तो वीडियोज़ में जाइए है ना, इनकी वेबसाइट पर जाइए तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि लीजिंग, लेंडिंग, बोरोइंग किस किसको करती है, किस तरीके से करती है, वो सब चीज आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। यहाँ देखिए प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पर दिखा रहा है, है ना, निल एनपीए जो मैं बात कर रहा था कि इस इनका निल ही रहता है, है ना, तो इसका एक फायदा मिलता हुआ नजर आता है। यहाँ देखिए दो लाख बीस हजार चार सौ पचासी करोड़ IRFC has funded, है ना, इतना प्रोजेक्ट एसेट को यहाँ पर ये फंड कर चुके हैं। यहाँ देखिए 92 सेकंड रैंक है इनकी फॉर्च्यून में, और यहाँ पर देखिए IRFC has funded इतने सारे पैसेंजर कोचेस को। तो यहाँ पर अच्छा खासा शेयर है, काफी बेहतरीन शेयर है, लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से अच्छा है और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से भी यहाँ पर अच्छा है। यहाँ पर देखिए रेटिंग वगैरह यहाँ पर अलग अलग चीज यहाँ पर जो रेटिंग एजेंसीज होती है उन्होंने यहाँ पर दे रखी है। तो होप यहाँ पर आइडिया लग गया होगा कि कंपनी का काम क्या है। दूसरी बात, मार्केट कैप की बात करते हैं दो लाख पचपन हजार आठ सौ पैंतालीस करोड़ है। तो यहाँ पर एक तरीके से ये blue chips large cap company में यहाँ पर शुमार होती है। इंडस्ट्री का पी तीस का है और ये इसका पी थर्टी नाइन का, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा महंगा हो गया है। बट याद रखिए महंगा हो गया तो इसका मतलब ये नहीं कि बेकार हो गया है, महंगा हो गया है तो इसका मतलब नहीं कि शेयर नहीं चलेगा। पी महंगा है, पी के बेस पे चीजें काम नहीं करती, इस चीज को भी हमें ध्यान में रखना है। और उसी आरओई की बात करें तो ये प्राइस के बढ़ने पर बढ़ जाती है, घटने पर घटना जा-, जाती है, तो इस चीज को थोड़ा सा इग्नोर करके चले फिलहाल की डेट में। बट स्टिल आरओई अगर बीस या के ऊपर होती है तो अच्छा माना जाता है। यहाँ पर और बात करें सेल्स ग्रोथ देखिए ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन देखिए हंड्रेड परसेंट है, प्राइस टू बुक वैल्यू यहाँ पर पाँच गुना पे चल रही है, फाइव पॉइंट टू पे चल रही है, थोड़ा सा यहाँ पर, अ, महंगा नजर आता है जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया था। डेट की बात करें एट पॉइंट थ्री एट, अ, मतलब आठ सौ अड़तीस परसेंट है, तो इसका मतलब क्या, अ, बेकार है? नहीं, मैंने क्या कहा है कि डेट से रिलेटेड ही काम करती है, डेट देने का ही काम है, तो यहाँ पर डेट को देखना नहीं है। फेस वैल्यू दस की, आगे चल के यहाँ पर बोनस भी यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ सकता है, स्प्लिट भी मिलता हुआ नजर आ सकता है क्योंकि स्प्लिट हो गया यहाँ पर। डिविडेंड भी कंपनी देती है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखे, शेयर जब से यहाँ पर आया उसके बाद कंसोलिडेट करके यहाँ पर जो भागना शुरू किया, इसके बाद पीछे मुड़ के इसने देखा नहीं है। और देखे तो यहाँ देखिए क्वार्टरली रिजल्ट्स, कंपनी ऐसा नहीं है कि केवल भागी रही है पागलों की तरह, गवर्नमेंट ने कह दिया है या रेलवे का स्टॉक है, कंपनी वहां पर काम भी करके दिखा रही है। यहाँ देखिए कंपनी पिछले कुछ क्वार्टर से तो 6000 करोड़ से प्लस में यहाँ पर हर क्वार्टर सेल्स करके दिखा रही है। इतना ही इनका क्या आ जाता है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाता है 6000 करोड़ से ज्यादा। और इनका नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी देखिए पर 1600 करोड़ 1700 करोड़ के आसपास का हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी का ईपीएस बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये सब चीज क्या है अच्छा। और देखिए मार्जिन का ही काम होता है, मार्जिन क्या है 99%, 100% इस तरीके के यहाँ पर इसके मार्जिन रहते हैं। यहाँ पर और चीजों की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर काम कर रही है, पाँच पचपन सौ करोड़ से छब्बीस सौ करोड़ की जर्नी तय कर ली है, ठीक है। साथ में नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर 500 करोड़ से 6400 करोड़ तक यहाँ पर पहुंच गए हैं। तो ये क्या चीज बता रहा है, ये चीज बता रहा है कि कंपनी में ग्रोथ है। और अभी भी याद रखिए जो इंडियन रेलवे है और जिस तरीके की हमारी जनसंख्या है, है ना, लोगों को सीट बैठने को नहीं मिल पाती अभी भी, है ना। एसी कोचेज देख लीजिए या स्लीपर कोचेज देख लीजिए, उसमें भी जनता भर जाती है। तो अभी भी बहुत सारी, अ, रेलवे में अ, इतना दुगना और होना चाहिए तब जाके यहाँ पर, अ, इक्वल आने, आने की उम्मीद होगी, ठीक है ना। तो रिजर्व्स की बात करें तो यहाँ देखिए 36,000 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, ठीक है, अच्छे खासे रिजर्व्स है। तो मतलब क्या है, मतलब यहाँ पर आपको बोनस मिलता हुआ नजर आ सकता है। कंपनी की बोरोइंग पावर बढ़ रही है जो कि अच्छी बात है। साथ में हम देखें और चीजें तो इन्वेस्टमेंट चौवन करोड़ का है। कैश की बात करें तो कंपनी के यहाँ चार सौ सड़सठ करोड़ रुपए के आसपास का कैश है, शॉर्ट टर्म कोई लोन है नहीं, है ना। एक्शन की बात करें तो यहाँ पर देखिए हर बार डिविडेंड देता है, छोटा मोटा डिविडेंड दे रही है कंपनी, है ना। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए पॉजिटिव कैश फ्लो जो जहाँ पर नेगेटिव थे वहां पर पॉजिटिव कैश फ्लोज में आ गए हैं मार्च 2024 में।
और चीजें देखें तो यहाँ देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग 86.36% है, जो कि कौन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, ठीक है, प्रेसिडेंट के पास है। तो आगे चल के यहाँ पर क्या आ सकता है, यहाँ पर, अ, OFS आ सकता है और ऑफर फॉर सेल्स में यहाँ पर क्या हो सकता है, ये शेयर को 75% तक ला सकते हैं। कंपलसरी नहीं है गवर्नमेंट के लिए, बट स्टिल यहाँ पर ला, लाया जा सकता है। तो एक बिकवाली आ सकती है गवर्नमेंट की तरफ से। ये बात करें एफ आई की होल्डिंग, एफ आई की होल्डिंग यहाँ देखिए 1.08% है। डी आई की होल्डिंग, डी आई की होल्डिंग थोड़ी कम हुई है, 0.89% है। पब्लिक के पास 11% के शेयर है, तो कोई ज्यादा शेयर नहीं है, ठीक है ना। इस चीज को आपको हमेशा याद रखना है। और अभी क्या बोल वाला है, पब्लिक का ही बोल वाला है, तो इसे हमें इग्नोर नहीं करके चलना है, इसे हमें ध्यान से और सही से यहाँ पर देखना है। और यहाँ पर और भी चीजें पढ़नी है तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। यहाँ पर इनकी जो ट्रेडिंग है वो यहाँ पर क्लोज हुई थी, ये आप पढ़ लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कौन कौन यहाँ पर पढ़ लेंगे तो अच्छा रहेगा। आगे बढ़ते हैं, चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं, चार्ट क्या कह रहा है, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को यहाँ पर सीखना है। और सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ आपको क्या करना है, सीखने के लिए आपको यहाँ पर वीडियोज़ है बहुत सारे, वो जाके देखने हैं। साथ में हमारा कोर्स है, कोर्स को आप यहाँ पर कर सकते हो। कोर्स करेंगे तो बहुत ज़्यादा हेल्प होती हुई नजर आएगी, है ना। 80% क्वेरीज सॉल्व हो जाएगी, 20% क्वेरीज आपकी प्रैक्टिकल से हो जाएगी, और जब 100% आपकी क्वेरी सॉल्व हो जाएगी तो आप अच्छा खासा प्रदर्शन करके यहाँ पर दिखा सकते हैं। बहुत सारी चीजें यहाँ पर पढ़ाई जाएगी। बात करें शेयर ऑलरेडी आपको लग रहा होगा देखिए इतना सारा भाग गया, कहाँ से कहाँ पहुंच गया, बट ऐसा नहीं होता। कहाँ से कहाँ पहुंच गया का मतलब ये नहीं है कि शेयर, आ, बहुत ज़्यादा चल चुका है, बहुत ज़्यादा भाग चुका है तो अभी भागेगा नहीं, है ना। तो और भी ज़्यादा भाग सकता है। कंपनी को क्या करना है, बस कंपनी को अच्छा प्रदर्शन करना है, और जो कि यहाँ पर दिखाई भी दे रहा है कि कंपनी बैक टू बैक अच्छा यहाँ पर काम कर रही है और ज़्यादा फाइनेंस कर रही है, तो वो उसकी कैपेसिटी जैसे जैसे बढ़ती जा रही है कंपनी यहाँ पर और अच्छा प्रदर्शन करती हुई नजर आ सकती है। अभी क्या यहाँ पर आप देख पा रहे होगे, यहाँ पर देखिए एक, एक reverse head and shoulder pattern बन रहा है। यहाँ देखिए एक शोल्डर बना, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर क्या है, एक हेड बना, फिर एक शोल्डर बना, फिर एक शोल्डर बना, और उसका क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होकर रिट्रेस हुआ और यहाँ पर थोड़ा बहुत शायद कंसोलिडेट करे और यहाँ निकलेगा, ठीक है ना। तो क्या नजर आता है इसके बेस पे जो टारगेट आ रहे हैं, ठीक है, उसके बेस पे टारगेट आ रहे हैं ढाई सौ रुपए के। शेयर कितने पे चल रहा है, 195। तो लगभग लगभग अगर हम यहाँ पर देखें तो अभी भी 36% तो ये बचे हुए हैं। बट ऐसा नहीं है कि reverse head and shoulder pattern ने यही टारगेट बता दिए तो यही होंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। अभी क्या है, बजट भी है, जैसे ही बजट क्लियर होगा, बजट में बहुत कुछ आएगा, दो चार दिन हो सकता है यहाँ पर कंसोलिडेट करे, यहाँ पर परेशान करे और थोड़ा नीचे आ जाए, ठीक है, दस एक रुपए और नीचे आ जाए। बट यहाँ पर आप देखेंगे ना, दो चार दिन पहले, दो दिन, लास्ट दो दिन में, मतलब अगर बात करूं मंडे को और फ्राइडे को, बहुत अच्छी बाइंग हुई है शेयर में।
आज के दिन में सेलिंग भी उसी तरीके से हुई है, बट इतनी सेलिंग नहीं हुई जितनी बाइंग हुई है। तो क्या है, यहाँ पर बेचना कम चाहते हैं, लेना ज्यादा चाहते हैं और इस शेयर में एक तेजी दिखाई दे सकती है और इस शेयर को जो कि 300 और 400 के लेवल को भी टच किया जा सकता है। जैसे कि मैंने बताया शेयर थोड़ा सा महंगा है बट इतना महंगा नहीं है, ठीक है ना। तो इस चीज को भी हमें याद रखना है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीजों को खुद के हिसाब से देखना है, खुद के हिसाब से सीखना है। जितना सीखोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। So thank you so much, God bless.